ओम श्यान्तियम हम सभी को बाबा ने इस जीवन का महान लक्ष दिया है जो मनुस अपने लक्ष को बहुत strongly अपना लेता है और जो मनुस अपने लक्ष को पाने के लिए संपोर्ण परियास करता है वो अनेक तरह की व्यर्थ बातों से मुक्त हो जाता है लक्ष के अनुसार मनुस में लक्षन भी आने लगते हैं लक्षनों पर भी हमें ध्यान देना चाहिए परन्तु लक्ष की द्रड़ता लक्षनों को जीवन में सहज लाने का साधन बन जाती है प्रंथु ये भी सक्त है कि किसी भी लक्ष को पाने के लिए उसकी एक समुचित प्लानिंग भी परम अवश्चक है बाबा ने हमें एक महान लक्ष दिया है कि तुम्हें अपनी स्थिते को विष्णू के समान अचल डोल बनाना है विष्णू स्वरूप देखें विष्णू जी सेश्चया पर लेटे हुए हैं सापो की छत्र चाया है चारो ओर सागर में लहरे उठ रही हैं बड़ी बड़ी तरंगे उठ रही हैं लेकिन विष्णू जी गीता ज्यान में मागन बिल्कुल अचल डोल इस्थिती में लेटे हुए हैं और वहीं से जैसे सारे संसार को द्रश्टी दे रहे हैं देख रहे हैं उसकी पालना कर रहे हैं और ऐसी स्थिती होने पर लक्ष्मी चर्णों में आ गई है अर्था धन संपदा ऐसी स्थिती के बाद चर्णों में आ जाती है हम भी लक्स बना लें कि हमें अपनी स्थिती को विश्णु जी के समान अचल अडोल बनाना है पांचो विकार हमारी छत्रचाया बन जाएं ये पांचो विकार ही बड़े नाग हैं, सर्प हैं इनको अपने वस्मे कर लेने से ये हमारी छत्र छाया बन जाते हैं और हम इन पराराम से विश्राम कर सकते हैं सागर में चाहे कितने भी तुफान हो अर्थात इस जीवन में चाहे कितने भी माया के तुफान हो परिस्थिती और समस्याओं के तुफान हो हमारी स्थिती अचल अडोल रहे ऐसा हमें संपोर्ण रूप से पुरसार्थ करना है इसके लिए ज्यान की बातों को यूज करना है बाबा की सहयोग को याद करना है समर्पन भाव को प्रेक्टिस में लाना है बाबा का हाथ हमारे सिर पर है वो सदा हमारी चत्र चाया है इसके सुन्दर अनुभों में विश्वास में रहना है और ड्रामा के ग्यान को भी युज करना है ताकि हमारी स्थिति बहुत अचल अडोल हो जाए जब हमारी ऐसी स्थिति हो जाती है और हम गीता ग्यान में मगन रहने लगते हैं बहुत important बात है हम गीता ज्यान को इस्मरण करते हुए ज्यान में मगन रहने का अभ्यास करें व्यर्थ संकल्पों से मुक्त रहकर ज्यान इस्मरण, ज्यान का चिंतन मुली पर बहुत attention ऐसा फुर्शार्थ करेंगे तो इस सत्य गीता ज्यान में हम मगन हो जाएंगे और ये आनंद भी कोई कम आनंद नहीं है जैसे विष्णु जी जैसे की सेश्यया पर निश्चिन्त हो कर लेटे हुए हैं हम भी ज्यान मनन से योग सक्ती से निश्चिन्त जीवन का अनुभव करेंगे और जब हमारी ऐसी अवस्था हो जाएगी तो सचमुष धनसंपदा के पीछे हमें भागना नहीं पड़ेगा वो तो हमारे चर्णों की दासे बन जाएगी वो हमारे चर्णों में आ जाएगी हम अथा धनसंपदा के स्वामी बन जाएंगे तो आईए हमें टैंच संदे आज, कि हमें अपनी स्थिटी को विश्नु के समान बनाना है, अपना वो स्वरूप दिन में कई बार हम सामने लाएंगे. ये हमारा भविश्का नसा भी है और हमारी वर्तमान की स्थिती भी है, हमारा वर्तमान का लक्स भी है, आज सारे दिन में हर घंटे में एक बार हम अपने इस वरूप को सामने लाकर एक प्रेणा लेंगे कि ये है मेरी सच्ची स्थिती और फिर सारा दिन एक बहुत सुन्दर अभ्यास करेंगे कि स्वयम ज्यान सुरिये परमधाम से नीचे उतर कर मेरी आँखों के सम्मुख आ गए हैं, देखें उनकों अपनी आँखों के सम्मुख और उनकी सक्तियों की रंग विरंगी किरने सामने से मुझ पर पड़ रही हैं और मैं हूँ मास्टर ग्यान सुरिये ये अभ्यास सारा दिन करते रहेंगे हर घंटे में दो बार अवस्च करेंगे तो आप सब को बहुत बहुत थैंक्स, ओम चान्पे